हेलो दोस्तों, Beenam's Official में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आंवला अचार की रेसिपी। वैसे तो जाड़े आ जाते हैं तो आंवले मार्केट में बहुत आ जाते हैं और उनको किसी न किसी रूप में हमें सेवन करना चाहिए। आंवले के अचार बनाने के लिए हम मैक्सिमम लोग उसको पानी में डीप करके बॉयल करते हैं, पर हम इसको स्टीम बॉयल करते हैं। इससे उसका न्यूट्रिएंट्स सारा सेफ रहता है और पानी में उबालने पे सारा उसका पानी में चला जाता है। इसीलिए अब देखिए हम आंवले को स्टीम कर लेंगे। पाँच से दस मिनट तक स्टीम करने पे आंवले मुलायम, बहुत ज़्यादा एकदम नहीं उबालते हैं, हल्का ही उबालते हैं। थोड़ा सा आंवला दबने लगता है तभी तक उबालते हैं हम। आंवला उबल चुका है मेरा, हल्का हल्का दबना शुरू हो गया है। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए आंवले अच्छे से उबल गए हैं। इसको निकाल के एक प्लेट में या थाली में गिरा लेंगे। थोड़ी देर में आंवले ठंडे हो जाएँगे। उसके बाद इनकी कलियाँ खिला लेंगे अलग अलग उनकी। वैसे ही थोड़ा सा प्रेशर देने पे अपने आप उसकी कलियाँ अलग हो जाती हैं। देखिए कितना आराम से अलग हो जा रहा है। ये एक एक कली अलग से थाली में पूरा निकाल के रख देंगे कि धूप लगाने के लिए हम रखें तो अच्छे से धूप एक एक कली पे लग जाए। देखिए तीन चार घंटे की धूप के बाद ऐसा दिखता है हमारा आंवला। अब आंवले के अचार के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच मेथी, एक चम्मच सौंफ, अजवाइन, मंगरेल। मंगरेल को हम पीसेंगे नहीं, बस हल्का सा रोस्ट। ये मस्टर्ड सीड, पीला सरसों हम यूज़ करेंगे क्योंकि काला वाला सरसों बहुत तीखा हो जाता है। नमक अंदाज से ले लेंगे स्वाद के अनुसार। नमक से ही अचार हमारा सेफ होता है, इसलिए नमक कम नहीं होना चाहिए। हल्दी पिसी हुई यूज़ कर लेंगे, मिर्ची भी पिसी हुई यूज़ कर लेंगे, थोड़ा सा हींग रख लेंगे। मिर्ची को पाउडर करके अगर चाहें तो आप डायरेक्ट मिर्ची को भून के भी पाउडर बना सकते हैं, उसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। हम पहले ही मिर्ची को पीस लिए थे। सारे मसाले को हल्का दो मिनट तक सेंक लेंगे घुमा घुमा के धीमी आंच पे। इससे इसकी नमी ख़त्म हो जाती है और मसाले की खुशबू भी आ जाती है और सेल्फ लाइफ भी इसकी बढ़ जाती है अचार की। इसके वजह से अचार ख़राब होने का एक ही कारण होता है कि नमी उसमें आ जाता है। तो मसाले को एकदम दरदरा ही पीस लेंगे, बहुत पाउडर फॉर्म में नहीं करेंगे।
अजवाइन और मंगरेल को हम पीसते नहीं हैं, उनको खड़ा ही थोड़ा सा दरदरा ही यूज़ करते हैं, क्योंकि मंगरेल से अगर पीस देंगे तो वो काले पड़ जाएँगे अचार हमारे। और हींग को भी ऐसे ही यूज़ कर लेते हैं। देखिए मसाला बन के तैयार हो गया है, कितना अच्छा दिख रहा है। बहुत ज़्यादा पाउडर फॉर्म में नहीं किए हैं। तेल को हम एक करछुल में या फिर पैन में किसी में गरम कर लेंगे। इसमें से धुआँ निकलने लगता है। तेल को हल्का ठंडा किए हैं, नहीं तो मसाले इसमें जल जाएँगे। और तेल में ही हम हल्दी और लाल मिर्च पाउडर को डाल देंगे। इससे हमारे अचार का कलर बहुत अच्छा आता है और थोड़ी सी हल्दी का कच्चापन भी चला जाता है। हल्दी हल्की पक जाती है तेल में। देखिए दोनों का इसमें मिक्स कर लेंगे, फिर अचार में मिलाएँगे। इससे अचार, तेल गरम करने से क्या है कि अगर हमारे तेल में थोड़ी भी नमी रहती है वो ख़त्म हो जाती है और अचार में भी थोड़ी सी भी नमी रहती है तो वो ख़त्म हो जाती है। गरम तेल पड़ने से आंवला भी अच्छे से उसकी नमी सूख जाती है तेल के वजह से। इसमें हल्दी मिर्ची पड़ चुका है, नमक ऐड कर लेंगे। सबको आपस में मिक्स करके हल्दी, नमक, तेल, मिर्ची मिक्स कर चुके हैं। मसाले भी इसी में ऐड कर लेंगे मिलाने के बाद। सारे मसाले हम दरदरा पीस के मिला के रख लिए हैं। मसालों को इसमें डाल लेंगे। सौंफ, अजवाइन, मंगरेल को हम थोड़ा सा खड़ा भी डालेंगे, उससे वो देखने में भी खूबसूरत लगता है और फ्लेवर भी अच्छा लगता है उसका। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए अचार का कलर कितना अच्छा आ रहा है। प्रॉपर अच्छी तरह से मिला लेंगे। जब कोई ज़रूरी नहीं, ऐसे इतना टेस्टी है अचार, बिना हम इसको विनेगर के ही बनाते हैं और ये साल, दो साल, तीन साल तक आप रख सकते हैं इसको। इसकी सेल्फ लाइफ इतनी अच्छी रहती है। इसको हमेशा शीशे के जार को अच्छे से धूप में सुखा के फिर उसमें स्टोर करना चाहिए। पहले तो हम इसको एक दिन तक एसी में धूप दिखा देंगे मिलाने के बाद। ये देखिए हम खड़े मंगरेल थोड़े से, आधा चम्मच अजवाइन आधा चम्मच। खड़े मसाले का फ्लेवर कुछ अलग आता है, अचार में थोड़ा सा खड़ा अच्छा लगता है। सौंफ आधा चम्मच, इसको ऊपर से छींट लेते हैं इसमें।
हींग को लास्ट में डाल देते हैं। हींग से क्या है, हमारा health के लिए भी बहुत फ़ायदा करता है। अचार में हींग की खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। ये इसमें जो भी ये मसाले हैं health के लिए इतने अच्छे हैं कि पूछ, जब मसाले तेल के अंदर अच्छे से पक जाते हैं तो उनकी health बेनिफिट और ज़्यादा ही बढ़ जाती है। हमारे पुराने ग्रंथ में मसालों के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है। ये सारे एक एक मेडिसिन का वर्क करते हैं। इसमें कोई भी मसाला ऐसा नहीं है जिसका और अजवाइन पड़ गया है, ये पेट के लिए, सर्दियों के लिए सर्दी नहीं लगती है अजवाइन छोटे बच्चों को। बच्चों को क्या है, सब्जी नहीं मन है उनको खाने का तो टिफ़िन में ये अचार भी दे सकते हैं। कभी सब्जी नहीं बनाया तो अचार ही सब्जी का भी वर्क करता है। देखिए अचार मेरा मिक्स करने के बाद तैयार हो गया अच्छे से। आप भी बनाइए, खाइए और लोगों को भी खिलाइए। हमारे।